आज के इस वीडियो में मैं आपको Hard water Softener और antiscale conditioner के बीच का फ़र्क समझाऊंगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि आपको इसका डिफरेंस क्यों जानना चाहिए। अगर आप इस दोनों के बीच का डिफरेंस नहीं समझेंगे तो पॉसिबिलिटी ये है कि आप कोई गलत सोल्यूशन लगवा लें या फिर कोई एक स्पेसिफिक कंपनी में एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट बेचने वाला सेल्समैन आपको उनका प्रोडक्ट दे जाए और फिर बाद में आपको पता चले कि आपकी जो water hardness की जो प्रॉब्लम थी या जो भी प्रॉब्लम से आप जूझ रहे थे जिसकी वजह से ये सॉल्यूशन चाहते थे, ये सॉल्यूशन आपको मिल नहीं पाया, आपका पर्पस डिफीट हो गया और फिर आपका इन्वेस्टमेंट बेकार हो गया। तो चलिए समझ लेते हैं Hard water Softener और एंटी स्केलेंट के बीच का फ़र्क, डिफरेंस। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो देखते देखते एक बार सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा अपलोड किया हुआ हर वीडियो आप तक फ़ौरन पहुंच जाए। पहले तो ये समझ लें कि जो water purification solutions होते हैं वो दो तरह के होते हैं, दो पर्पस के लिए होते हैं। पहला पर्पस होता है drinking water. अगर आप घर में पानी प्योरीफाई करना चाहते हैं पीने के लिए तो वो सॉल्यूशंस बिल्कुल अलग है। और अगर आप water purification solution चाहते हैं utility water के लिए, utility water यानी कि आपके घर में इस्तेमाल होने वाला पानी, वो चाहे आपके बाथरूम्स में नहाने के लिए हो या फिर किचन्स में बर्तन धोने के लिए या डिश वॉशर्स में इस्तेमाल करने के लिए या फिर वॉशिंग मशीन में कपड़े धोने के लिए या फिर घर में झाड़ू पोछे के लिए आप जो इस्तेमाल करते हैं पानी, ये हुआ utility water. तो आज हम जो water purification solutions की बात कर रहे हैं, याद रहे कि हम utility water के बारे में बात कर रहे हैं। तो Hard water Softener और antiscale conditioner ये दोनों utility water purification के लिए काम आते हैं। अब जहाँ तक सवाल है Hard water Softener का, तो देखिए ये ion exchange technology पे काम करता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि ion exchange technology कैसे काम करती है तो इस पर मैंने ऑलरेडी पहले एक वीडियो बना दिया है, उसका लिंक मैं दोबारा इस डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इस वक्त आप इसका लिंक मेरे स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, इसे क्लिक कीजिए और आप देख पाएंगे मेरा वो वीडियो जिस पे मैंने टेक्नोलॉजी समझाई है कि ion exchange technology कैसे काम करती है और फिर जो एंटीस्केलेंट कंडीशनर्स है उसकी टेक्नोलॉजी कैसे काम करती है, ये सारे डिटेल्स आपको उस वीडियो में मिल जाएंगे। तो वापस आते हैं डिफरेंसेस, जो प्राइमरी फंडामेंटल डिफरेंसेस है इन दोनों में, ये समझ लेते हैं। तो जहाँ तक कि Hard water Softener का सवाल है, ये ion exchange technology पे काम करता है। और सबसे पहले हम बात करेंगे प्योरिटी की। तो utility water में अगर कोई प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ वाटर दे सकता है तो वो ये Hard water Softener दे सकता है ion exchange technology के तहत। इससे ज़्यादा प्योर वाटर आपको utility water की कैटेगरी में नहीं मिलेगा।
अब बात करते हैं क्वांटिटी की कि भाई कितना पानी एक Hard water Softener प्यूरिफाई कर सकता है। तो देखिए, इसमें कैलकुलेशन किया जाता है एक regeneration cycle के मुताबिक। तो ऐसा नहीं कि आप अनलिमिटेड वाटर इसमें प्यूरिफाई कर सकते हैं, इसमें आप सिर्फ लिमिटेड वाटर को ही प्यूरिफाई कर सकते हैं। उसके बाद फिर आपको एक मरतबा सारे सिस्टम की साफ़ सफाई करना होगा, फिर उसके बाद दोबारा सेकेंड लॉट ऑफ वाटर को प्यूरिफाई किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं मेंटेनेंस की। तो इसमें मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा है। इस टेक्नोलॉजी में आपको पीरियोडिकली ये सारे सिस्टम की साफ़ सफाई करता रहना होगा और इसमें मोटे नमक का इस्तेमाल किया जाता है resin को साफ़ करने के लिए। एक बाज़ाब्ता एक resin tank होता है जो पानी को प्यूरिफाई कर रहा है, तो इसको भी साफ़ करना पड़ता है और फिर हर दो से तीन साल के बीच आपको ये resin ही बदलना पड़ता है और फिर आपको मैन पावर भी लगेगा। ऐसा नहीं कि automatic Hard water softeners नहीं आते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ज़ीरो मैनुअल इंटरवेंशन हो। तो आदमी की ज़रूरत पड़ेगी जो रेगुलरली चेक करता रहे कि regeneration हो रहा है या नहीं हो रहा है, और जो नमक लोड करना है resin tank में उसके लिए तो आदमी लगेगा ना, तो ये मैनुअल इंटरवेंशन की भी उसमें ज़रूरत पड़ती है। तो कॉस्ट और रिकरिंग एक्सपेंडिचर के अलावा मैन पावर भी चाहिए, कोई डेडिकेटेड कोई आदमी जो इसको रेगुलरली चेक करता रहे, इसको देखता रहे। अब बात करते हैं कॉस्ट की। कॉस्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। जब भी आप कोई फ़ैसला करते हैं तो कॉस्ट के मद्देनज़र ही करते हैं कि आपको ये कितने में पड़ता है और फिर मेंटेनेंस का, मेंटेनेंस के क्या अखराजात होते हैं। तो अब वन टाइम कॉस्ट जो होगा ये हाई है कॉस्ट, डिपेंड करता है कई फैक्टर्स पर। मैं ये नहीं कह सकता कि हर सोल्यूशन बहुत कॉस्टली है। अगर एक छोटा सा मकान है, एक छोटा फ्लैट है तो आपको बहुत कम पैसों में हो जाएगा, और अगर एक सारे अपार्टमेंट के लिए अगर आप करवाना चाहते हैं या अपने एक विला के लिए करवाना चाहते हैं तो डिपेंड करता है कि आप कितने आ, कितना पानी इस्तेमाल करते हैं रोज़ाना, कितना पानी प्यूरिफाई करने की ज़रूरत है, उसके मुताबिक आपको फिर मेंटेनेंस कॉस्ट भी वैसे ही होगा। तो इसमें वन टाइम प्राइमरी कॉस्ट यानी इंस्टॉलेशन कॉस्ट है और फिर रिकरिंग एक्सपेंडिचर्स मेंटेनेंस के लिए आपको रेगुलर रिकरिंग एक्सपेंडिचर है। ठीक इसी तरह आ जाते हैं anti scale and conditioner पर। बात करते हैं nitipure triple vortex anti scale and conditioners. ये जो anti scale and conditioners हैं, ये अगर आप देखें तो ये one time fit and forget solution है। इसमें बिल्कुल कोई मेंटेनेंस का काम होता ही नहीं है। आपने एक बार लगा दिया तो बस आप 10 से 15 साल तक भूल जाइए, कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। बेसिकली जो अच्छी क्वालिटी के triple vortex conditioners होते हैं, जैसे मैं nitipure ब्रांड की बता रहा हूँ, हमारे India Water Systems के जो हैं, ये stainless steel 304 ग्रेड में मैन्युफैक्चर होते हैं और फिर इसके अंदर जो मेटल का इस्तेमाल होता है, जो मैग्नेट्स या सेरामिक मीडिया का इस्तेमाल होता है, ये ए वन कैटेगरी के होते हैं। ये बरसों में भी ख़राब नहीं होता, वरना आपको मार्केट में ऐसे सस्ते सॉल्यूशंस मिल जाएंगे तो देखने में तो आपको फेस वैल्यू देखने में तो अच्छे नज़र आएंगे, लेकिन फिर आप देखेंगे कि दो तीन साल में उसमें जंग आ जाएगा और वो ख़राब हो जाएंगे, काम करना बंद कर देंगे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, लेकिन Ion Exchange Technology का जो Hard Water Softener है उसके मुकाबले में इसका कॉस्ट कम है। और जब आप मेंटेनेंस की रिकरिंग एक्सपेंडिचर की बात करते हैं तो जिस तरह से Ion Exchange Technology में बहुत सारा मेंटेनेंस का काम है, मैनुअल इंटरवेंशन है और फिर आपको पैसा खर्च करना पड़ता है, triple vortex antiscalant conditioner में ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको मेंटेनेंस के लिए एक पैसा भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर जहां आप इंस्टॉल करते हैं इस कंडीशनर को अपने पानी के टैंक के पास, वहां ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। सिर्फ आपकी जो एग्जिस्टिंग पाइपलाइन है, जो डिज़ाइंस है, उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना होगा और उन्हीं पाइपलाइंस के बीच ये triple vortex antiscalant conditioner fit हो जाएगा। Hard water softener और antiscale and conditioner के बीच का एक और एक बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस ये है कि Hard water softener पानी को इतना प्यूरिफाई करता है कि उसमें जो पानी में अच्छे मिनरल्स होते हैं वो भी पानी से निकल जाते हैं। लेकिन अगर आप कंडीशनर में देखें तो कंडीशनर में पानी बड़ा हेल्दी रहता है क्योंकि मिनरल्स को पानी से निकाला नहीं जाता। लेकिन उसमें आपकी पाइपलाइंस में जो बायोफिल्म होगा, जो एल्गाई होगा या फिर कोई और बैक्टीरिया होगा, तो कंडीशनर्स इसे फ्लश आउट कर देते हैं। और अगर आप क्वांटिटी की बात करें तो ये अनलिमिटेड क्वांटिटी प्यूरिफाई कर सकता है। इसमें कोई regeneration प्रोसेस नहीं है। आप जितना पानी अपने बोरवेल से या फिर अपने सम्प से ओवरहेड टैंक में चढ़ाएंगे उतना पानी ये आपको कंडीशन करके देगा। तो आपको इस चीज़ की कोई झंझट नहीं होगी कि लिमिटेड वाटर प्यूरिफाई होता हो या कंडीशन होता हो। तो ये बेसिक डिफरेंसेस है एक Hard water Softener और antiscale and conditioner के बीच। लेकिन एक बात याद रखिए कि ये वीडियो का मकसद ये ख़तई नहीं है कि आपको ये बताया जाए कि एक पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी दूसरी से सुपीरियर है। मैं ये नहीं कहता कि Hard water Softener जो Ion Exchange Technology पर काम करते हैं और जो एंटी स्केल एंड कंडीशनर्स हैं ये एक दूसरे पर कोई सुपीरियर हो, ऐसा कुछ नहीं है। ये दोनों बड़े ज़बरदस्त टेक्नोलॉजीज़ हैं, लेकिन दोनों का पर्पस अलग है। अब ये डिपेंड करता है आपके वाटर के hardness पर और आपका जो मकसद है water purification का उस पर, और आपकी कितनी वाट, कितना वाटर है जो आप प्यूरिफाई करना चाहते हो उस पर, और फिर मेंटेनेंस के लिए क्या आप मैन पावर और पैसा इन्वेस्ट कर सकते या नहीं। इन सारी बातों पर ये निर्भर करता है कि आपको कौन सा सॉल्यूशन सूटेबल रहेगा। जहाँ तक कि पानी के water hardness का सवाल है, वो आप घर पर भी टेस्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है आपके पानी में, और ख़ास तौर से अगर आपके घर के पास कोई नाला बहता हो या फिर कोई तालाब हो जिसमें इंडस्ट्री पोल्यूटेंट्स डिस्चार्ज होते हों, तो इसके आसपास, इसके रेडियस में अगर आपका मकान, आपका अपार्टमेंट है, तो ज़रूरी है कि आप लेबॉरेटरी भेजकर पानी को टेस्ट करवाएं और वहाँ आपको water hardness के अलावा पानी में और दूसरी क्या खामियाँ हैं ये भी पता चल जाएगा। और डिटेल्स जानने के लिए आप हमारी कंपनी India Water Systems को इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। याद रखिए कि India Water Systems एक कंपनी है जो आपको आपके हार्ड वाटर के सॉल्यूशंस देती है। वो आपको कोई स्पेसिफिक कंपनी का प्रोडक्ट नहीं बेचती। मार्केट में कई कंपनीज़ हैं जो हार्ड वाटर सॉल्यूशंस बनाते हैं, वो चाहे हार्ड वाटर सॉफ्टनर्स हो या एंटी स्केल एंड कंडीशनर्स हो। लेकिन India Water Systems एक ऐसी कंपनी है जो आपके वाटर के हार्डनेस के मुताबिक आपको वो सोल्यूशन देगी जो आपके पानी के लिए, आपके पानी के हार्डनेस के लिए सूटेबल होगा। तो अगर आपको और कोई डाउट्स हो तो मेरे वीडियो के नीचे कमेंट्स में आप टाइप करके मुझसे पूछें, मैं आपको जवाब दूंगा। या फिर आप India Water Systems को, जो इस वक्त मेरे स्क्रीन पर नंबर नज़र आ रहा है, उस नंबर पर कॉल करें और फिर आप अपने प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन जान लें। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए गुड बाय।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं।